Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है।
पूरा का पूरा सी का काम करता है, ये पूरा को पढ़ा रहा हूँ तो से मल्टीप्लाई मार देगा, मतलब कि महाराष्ट्र बोर्ड के बच्चे को एक एक्स्ट्रा लेवल के ऊपर मैं लेके चले जाऊंगा।
नमस्कार दोस्तों, Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक में लेके आया हूं। दोस्तों, ऐसा कोई नहीं है जिसको स्टडी में प्रॉब्लम आती नहीं है। हर स्टूडेंट, चाहे वो टेंथ का हो, चाहे वो नाइन्थ का हो, चाहे वो 11th का हो, चाहे वो 12th का हो या किसी भी क्लास का हो, अब हर बच्चे को पढ़ाई में परेशानी आती है, कहीं ना कहीं वो अटकता है, है ना। कुछ तो ऐसे होंगे अभी तक जिन्होंने पढ़ाई शुरू करी ही नहीं होगी, कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने पढ़ाई कर तो ली होगी, स्टडी भी कर ली होगी, लेकिन बार बार लगता होगा मैं भूल गया। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि क्या मेथड होगी जिसके कारण हम बहुत इफेक्टिव वे में स्टडी कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, this is Pawan Wagh, मैं हूं आपका मेंटर और आज मैं आपको बताने वाला हूं बहुत सारी कमाल की टिप्स। तो आखिरी तक बने रहिए। इस वीडियो में आपको सारी वो चीज़ें पता चलेगी जो एक पावरफुल स्टडी के लिए ज़रूरी है, एक अच्छे रिजल्ट के लिए जो पावरफुल वे ऑफ स्टडी है, वो इफेक्टिव वे ऑफ स्टडीज़ जो है वो कैसे की जाती है। अच्छा रिजल्ट तभी आता है जब हम अच्छा जो है मेहनत करेंगे, प्रॉपर वे में करेंगे। आप जानते हैं किसी भी खेत की जो फसल होती है वो डिपेंड करती है कि उसकी बिजवाई कितनी अच्छी थी और उसकी देखरेख कितनी अच्छी तरीके से की गई थी। उसी तरह से जब रिजल्ट आता है तो रिजल्ट भी इसी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कैसे प्लानिंग करी, आपने कैसे स्टडी करी और आप किस तरह से आप इसमें आगे बढ़े हैं। आज के वीडियो में सबसे बड़ी स्पेशल बात है कि इफेक्टिव वेज ऑफ स्टडी में आपको कुल 10 पॉइंट बताने वाला हूं और वो 10 पॉइंट इतने कमाल के हैं कि वो आपको हर तरह से मदद करेंगे अच्छे रिजल्ट लाने में। ठीक है, तो आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि हर एक पॉइंट आपको बहुत कुछ देकर जाने वाला है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कहाँ से शुरुआत करें। वैसे देखा जाए तो ये जो वीडियो है ये सबके लिए है, मैंने जो कहा हर स्टूडेंट के लिए ये वीडियो है जो पढ़ना चाहता है, जो अच्छा रिजल्ट लाना चाहता है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वो है सेट क्लियर गोल। आपका जो गोल है, आपका जो टारगेट है वो क्लियरली सेट होना चाहिए कि हाँ सर मैं इस तरह से करना चाहता हूँ, हाँ सर मैं इतना रिजल्ट लाना चाहता हूँ, सर मुझे इतने परसेंटेज लाना है। और ये तभी होगा जब आप एक प्रॉपर गोल सेट करोगे। एक बात ध्यान रखो, 95% प्लान करते हैं तो हम 90 और 95 के बीच में आते हैं, 90 प्लान करते हैं तो उससे थोड़ा कम आते हैं। और ये मेरा पर्सनल अनुभव है। तो एग्जैक्टली जो हमने गोल सेट किया है हम उसके करीब करीब पहुंच जाते हैं। तो एक ऐसा गोल जहां आप सही में पहुंच सकते हैं, वो गोल क्लियर आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि हाँ यार मैं इस पर इतने परसेंटेज मुझे लाना है, मुझे इस सब्जेक्ट में इतने में ला सकता हूँ और मैं इसको अच्छा बेहतर कैसे कर सकता हूँ। तो जब तक कि आपके सामने आपका टारगेट नहीं होगा, आपका गोल नहीं होगा, तब तक आप अच्छा रिजल्ट नहीं लाओगे।
तो ध्यान रखिए कि गोल आपके सामने होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद जो है अगला पॉइंट आता है दैट क्रिएट स्टडी स्केड्यूल। आपको एक स्टडी स्केड्यूल बनाना है, आपको एक टाइम टेबल बनाना है और उस टाइम टेबल के हिसाब से आपको प्रॉपर वे में स्टडी करना है, बिना रुके बिना गैप दिए एक कंसिस्टेंट वे में आपको स्टडी करना है। और जितने अच्छे से आप स्टडी करोगे, जितने अच्छे से उसको फॉलो करोगे प्लान को, उतने अच्छे आउटपुट्स आपको मिलेंगे। एक बात ध्यान रखो ये कि स्टडीज़ ने कहा है कि अगर जब कोई आप नई चीज़ या नया टाइम टेबल फॉलो करते हो तो अगर आप उसको पहले पंद्रह दिन फॉलो कर लेते हो तो इस बात के पूरे पूरे चांसेस होते हैं कि फिर आप उसको कंटिन्यू उसी को फॉलो करते रहो। तो शुरू के पंद्रह दिन बहुत क्रूशियल होते हैं और उसमें भी शुरू के आठ दिन जो कि आपको किसी भी हालत में आपको वो टाइम टेबल को फॉलो करना ही है। बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने टाइम टेबल तो भैया बनाया होगा, लेकिन वो क्या होता है कि दो दिन करते हैं फिर छोड़ देते हैं। तो वो चीज़ नहीं होना चाहिए, मतलब कहीं ना कहीं अंदर से आवाज़ आए तभी करो। किसी ने बोला है तो पढ़ेंगे। आप जानते हैं यूट्यूब पे हज़ारों वीडियो पढ़े, हज़ारों मोटिवेशनल स्पीकर पढ़े, बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर पढ़े, लेकिन क्या होता है उनके मोटिवेशन को सुनने के बाद में थोड़े टाइम का मोटिवेशन होता है, बाद में मोटिवेशन फुस हो जाता है, है ना। हो सकता है मेरे वीडियो देखने के बाद आप बहुत अच्छे से पढ़ो, फिर बाद में थोड़े दिन बाद फुस हो जाओ। तो फुस होने से बचने के लिए सिंपल तरीका एक ही है कि पढ़ते रहो और खुद के लिए शाबाशी देते रहो। खुद के लिए एक टारगेट सेट करो, मैं इतना पढ़ूंगा, मैंने इतना किया तो मैं अपने आप को एक ट्रीट दूंगा, मैं कल मैं चार दिन बाद अगर मैंने इतना कर लिया तो मैं एक समोसा खाऊंगा, पापा से या मम्मी से खुद ही पैसे ले लूँगा। मतलब कुछ तो भी एक डिसाइड करो, या तो मैं एक मूवी देखूंगा, जो भी आप प्लान कर सकते हो खुद के लिए। और मैं ये बोलूँगा कि पढ़ाई के साथ साथ, मतलब ये नहीं है कि एग्ज़ाम आ रही है तो आपने सब दुनियादारी छोड़ दी है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। आप आपकी पढ़ाई के साथ साथ आप खेलने भी जा सकते हो, आप स्टडी के साथ साथ आप मैच भी देख सकते हो, आजकल तो मैच चल रहा है, है ना। आप स्टडी के साथ साथ आप जो है एक्स्ट्रा एक घंटा खुद को एंटरटेन करने के लिए दे सकते हो, कोई बुरी बात नहीं है उसमें, ठीक है। उसके बाद है use use peaceful and comfortable place, है ना। इस ऐसी जगह तो मिलने वाली नहीं है जहाँ पीछे दिख रही है, लेकिन एक बात ध्यान रखो, जितनी अच्छी जगह होगी, जितनी पीसफुल जगह होगी, वहाँ पर रिजल्ट उतने अच्छे आएंगे। अब कुछ लोग ऐसे होते बेचारे कि जिनके घर में बड़ी जमाने भर की आवाज़ें आती रहती है, तो यार रात में पढ़ो, रात में शांतता रहेगी। जब आपको जहाँ शांति मिले, जो कंफर्टेबल प्लेस हो आपके लिए, वहाँ पढ़िए। उससे ये होगा कि आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आएंगे, है ना। आप ऐसी जगह बैठे हो जहाँ पर ज़माने भर की आवाज़ें आ रही है, तो आप फोकस ही नहीं कर पाओगे, और अगर फोकस नहीं कर पाओगे तो यार रिजल्ट कहाँ से आएगा। तो ये बहुत ध्यान रखने वाली चीज़ है। तो ध्यान रखिए, आप जिस जगह पर पढ़ने बैठे हो उस जगह का पॉजिटिव ओरा होना चाहिए, और वो क्रिएट करने के लिए सिंपल है कि आप आपके स्टडी टेबल के ऊपर माता सरस्वती की मूर्ति लगा लें, एक बैठने पढ़ाई करने से पहले अगरबत्ती लगा लें, पैर पड़ लें। आप जिस भी धर्म के आप उन देवता या उनको आप प्रणाम करके, उनको नमस्कार करके, उनको आदाब करके अपना काम शुरू करें। क्योंकि क्या होता है ना, जब तक के जो आदमी, एक बात ध्यान रखिए, जो आदमी आध्यात्मिक होता है हम्म? जो आदमी आध्यात्मिक होता है, जिसको ईश्वर पर विश्वास है, तो जब वो मेहनत करता है ना तो उसको ये भी फील आता है कि भगवान को पता है यार कि मैं मेहनत कर रहा हूँ तो रिजल्ट तो अच्छा ही देगा। और जिनको ईश्वर पे विश्वास नहीं होता है ना, वो बहुत जल्दी डिप्रेस हो जाते हैं। उनको ऐसा लगता है कि अब दुनिया में कुछ बचा ही नहीं है, है ना। और सुसाइडल केसेस इसीलिए होते हैं। तो ईश्वर पर अपने अपने धर्म के जो भगवान है, अल्लाह है, है ना, ईसा मसीह है, आप जिनको भी मानते हैं उनमें फेथ रखिए, उस सुप्रीम पावर में फेथ रखिए और अपनी मेहनत करिए, आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ाई के में आपको ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है, है ना। टेक ब्रेक्स, पर कितने, 40 से आ, करीब 30 से 45 मिनट के बीच में आपको एक ब्रेक होना चाहिए। मतलब आपकी स्टडी होना चाहिए, एक बार आप बैठे तो 35 से 40 मिनट पढ़े, फिर दूसरी बार बैठे तो 35 से 40 मिनट पढ़े, और इसके बीच में 15-15 मिनट का ब्रेक होना चाहिए। मैं कई बार बोलता हूँ, ऑफिस में बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज, बड़ी बड़ी कंपनीज जो है, वहाँ पर भी कैफ़े होते हैं, वहाँ पर भी कैफेटेरिया में आप जाके बढ़िया रिलैक्स हो सकते हैं, चाय कॉफ़ी पी सकते हैं, ठीक है, वो फ्री होता है सबके लिए। उससे होता ही है कि प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। तो रिजल्ट बढ़ाने के लिए आपको ब्रेक लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, that help your friends, teach them. अगर आपके किसी फ्रेंड को प्रॉब्लम आ रही है तो उसको मदद करो, उसको पढ़ाओ। उससे ये होगा कि जो सब्जेक्ट में आपको थोड़ा सा भी आ, मतलब कहीं पर लगता है कि मैं इसको भूल जाऊंगा, उसको अगर आपने पढ़ाना शुरू कर दिया तो उसमें आपको कॉन्फिडेंस लेवल आ जाएगा कि यार मैंने मेरे दोस्त को बताया था ये इसको ऐसा करता है। तो याद रखो, किसी की मदद करने से नुकसान नहीं होता। और कभी ये मत सोचो कि मैं मेरे दोस्त को बता दूंगा तो उसको दो परसेंटेज ज़्यादा आएंगे। अरे भैया, वो इस दुनिया में इतने हज़ारों लाखों करोड़ों लोग हैं, उसमें से आपका दोस्त एक है और उससे आप खुद को कंपेयर करके आपकी बेइज्जती कर रहे हो, ऐसा मत करो। अपने दोस्तों को मदद करो। अच्छा काम कभी भी करने से रुकना नहीं चाहिए, है ना। नेकी कर और दरिया में डाल, एक कहावत है, तो बिल्कुल नेकी करते रहो, रुको मत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला point, that practice relaxation techniques. मतलब आपको ये करना है कि खुद को कैसे आप रिलैक्स करें, तो उसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, आप यूट्यूब पर कुछ सर्च कर सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं कि आप कैसे रिलैक्स हो सकते हैं। तो रिलैक्स होने के लिए अगर आप मोटिवेशनल या मेडिटेशनल जो क्या है मेडिटेशन वाली म्यूज़िक अगर सुनते हैं तो वो आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट देगी, ठीक है। और बहुत सारे तरीके हैं ऐसे, तो इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि ये भी मैं ही सर्च करके दूँ तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं इसके ऊपर एक वीडियो आपको बना के दे दूंगा, ठीक है। फिर है seventh point, study in group of twos और थ्रीज। मतलब आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप और आपका एक दोस्त या आपके दो दोस्त, तीन लोग अगर मिलके पढ़ते हैं तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि उसमें आप एक दूसरे को क्रॉस क्वेश्चनिंग कर सकते हैं, एक दूसरे का टेस्ट ले सकते हैं, रिवीजन के टाइम पे बहुत काम में आता है ये। और एक दूसरे को जब आप क्वेश्चन पूछोगे, आप जब आंसर बताओगे तो उससे आपका ही कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तो अगर आप ग्रुप में बैठते, पर ग्रुप में बैठ के मतलब ये नहीं है कि फिर बोले चलिए यार अभी दस मिनट का जो ब्रेक है उसमें पबजी खेल लेते हैं, तो बस फिर जितनी पढ़ाई करी उसका सब बराबर हो जाने वाला है, फिर दस मिनट का ब्रेक नहीं होगा, वो एक घंटे का ब्रेक हो जाएगा। तो इन चीज़ों से आपको बच के रहना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, that the most important point is कि plan proper revision and mock test with PYQs।
आपको आपका रिवीजन प्लान करना है। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स क्या करते हैं, पढ़ाई तो करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन मेरे भाई वो रिवीजन अच्छा नहीं करते, और जिसके कारण जब फिर से पढ़ने के लिए बैठते हैं तो उनको पता चलता है कि मैं तो सब भूल गया हूँ, मेरे को तो कुछ भी याद नहीं है, और यहीं पर उनका कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है। और इसीलिए मैं बोलता हूँ कि रिवीजन करो, मॉक टेस्ट प्लान करो खुद के लिए, एक दूसरे के दोस्तों के टेस्ट लो, पीवाईक्यूज जितने हैं अवेलेबल वो सारे सॉल्व करो, उससे तुम्हारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। बहुत ध्यान रखो इन सब चीज़ों का, बहुत काम में आएगी ये सब चीज़ें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, that ask for help when needed. कोई घबराने वाली है, शर्म की बात नहीं है। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो या तो अपने दोस्तों से पूछ लो, या तो अपने टीचर से पूछ लो, या तो कॉलेज के टीचर से पूछ लो, या हमारे आस पड़ोस में भैया दीदी जो भी है, अंकल आंटी जो भी है, उनसे आपके डाउट्स आप क्लियर कर सकते हो, जो आपके डाउट क्लियर करवा दे, है ना। ऐसा नहीं कि हिंदी के टीचर को जाके मैथ्स का क्वेश्चन पूछोगे तो वो तो परेशान हो जाएगा, <laughs> वो तो आपके सामने आएगा ही नहीं, ठीक है। तो जब भी आपको लगता है कि किसी की मदद चाहिए तो बिल्कुल मदद मांगना कोई शर्म की बात नहीं है। सीखने के लिए देखो, है ना, बाबा रणछोड़दास चांचड़ क्या बोलते हैं कि ज्ञान चारों तरफ बट रहा है, जहाँ से मिलता है ले लो। तो जहाँ भी ज्ञान मिलेगा आपको, जहाँ भी आपको हेल्प चाहिए ले लो, वो तुम्हारे लिए फायदेमंद रहेगी, ठीक है। And the last most important point, avoid distraction and stay motivated. जितने भी डिस्ट्रैक्शंस के प्रकार हैं उनसे दूर रहो, उनसे खुद को बचा के रखो और खुद को मोटिवेटेड रखो। जब पढ़ने बैठते हो तो मोबाइल को किसी कबर्ड में डाल दो कि यार अब मैं 2 घंटे या 3 घंटे बाद ही देखूंगा, उसको साइलेंट पे रख दो, मम्मी को बता दो मैं पढ़ने बैठा हूँ, मुझे डिस्टर्ब मत करना। और बिल्कुल इस तरह से पढ़ोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और खुद को, खुद के ऊपर विश्वास रखो, खुद के ऊपर विश्वास रखो। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो खुद पे विश्वास ही नहीं रखते। दोस्तों ये थे पूरे 10 पॉइंट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, जो अगर आप फॉलो कर लें, अभी भी, अभी भी आप फॉलो कर लें, अभी भी आप प्रॉपर प्लानिंग कर लें, तो आप 100% अच्छे रिजल्ट लाओगे, अच्छे परसेंटेज लाओगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और आपको अगला कौन सा वीडियो चाहिए वो भी बताना। मैं हर तरह की वीडियो आपको देने की कोशिश करूंगा। इस चैनल पर आपके लिए बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है। अगर मेरे लाइव सेशन नहीं हो रहे हैं तो आप उन वीडियोस की मदद से भी पढ़ सकते हो। आपको अगर प्लेलिस्ट, आप चैनल के मेन पेज पे जाते हो तो हर क्लास के हर सब्जेक्ट के आपको प्लेलिस्ट सामने ही दिखती है, चाहे फिर टेंथ के मैथ्स 1 मैथ्स 2 हो, साइंस 1 साइंस 2 हो, 11th का Physics हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स हो, इवन Biology हो, 12th का Physics केमिस्ट्री मैथ्स हो। कुछ टॉपिक जो रह गए हैं उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन जो है मैथ्स का तो ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस है, केमिस्ट्री का भी ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस है, तो जो अवेलेबल है उसको पूरा अच्छे से कर लो। बस इतना ही कहना चाहूँगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। Thank you very much for watching. देखते रहिए Pawan Wagh Academy, और भैया कमेंट जरूर कर देना क्योंकि आपका कमेंट पढ़ के बड़ा अच्छा लगता है। Thanks, bye bye and take care. बहुत बहुत धन्यवाद।